लालू यादव के बाद Sadhu Yadav, दूसरा कोई नहीं। उल्टा पुल्टा नाम, सीधे सीधे सब यही सब चढ़ा बढ़ा काम खराब कर रहे हो यार, और अंधकार में ढेल रहे हो। जो बात है सच्चाई जानना चाहिए। बयालीस हजार वोट हमारा था वहाँ, हम हम सींचा है गोपालगंज को।
तो चौंतीस हजार वोट काट लिया गया।
अब चौंतीस हजार काटा गया है कि सड़सठ हजार काटा गया है, उसके बाद आगे देखना ना चाहिए, गुणा भाग करके गणित बैठाना चाहिए कि
मतलब यादवों ने तेजस्वी को ही नेता माना वहाँ गोपालगंज में।
माना तो मान ले, पच्चीस में पता चल जाएगा। ये फोर्सवा रहेगा क्या? ये M P M L A जितना मंत्री बैठल थे रहेंगे क्या पच्चीस के चुनाव में? पहले मामा है ओकरा बाद न भांजा है। अजा मूर्खे बड़ा तू, भांजा हमरा गोदी में न खेला है जी, हमारे कन्हैया चढ़ के घूमा है ना। अब वो हमको गार्जियन मन में नहीं करेगा, वो हमसे ऊपर गार्जियन बनना चाहता है, ये संभव है? कैसे होगा आप ही बताइए।
तो क्या गोपालगंज अगर आरजेडी टिकट देगी तो आप मानेंगे?
हम टिकट मांग रहे हैं क्या? हमने कभी टिकट मांगा है क्या? शर्म भी तो कोई चीज होती है। ये थूक चटवा बन के रह गया है ये लड़का, और बिहार के जादवों को भी थूक चटवा बना दिया है। पूरे जादव और मुस्लिम थूक चाट रहे हैं इस सब के फेरा में। वोट हाँ, राजद Sadhu Yadav इंदिरा यादव को हराने के लिए काम किया, बीजेपी को तो मैं हरा रहा था, और ये जाकर के इंदिरा यादव को हराने लगा आरजेडी।
राजद भी बीजेपी को जितवा रही थी।
तो बीजेपी का बी टीम कौन हुआ? आरजेडी हुआ कि Sadhu Yadav हुआ? आप तय करो। क्या
अच्छा, धन बल में कितना पैसा का इस्तेमाल होता होगा साधु जी?
ये बोरा के बोरा नोट खोल दिया वहां, बोरा के बोरा नोट खोल दिया ये लोग जाके।
अगर यही मामा भांजा मिल गए रहते तो बीजेपी हार गया रहता।
तो ये हम क्या बोलेंगे? यही तो ज्ञान की बात बोल रहे हैं कि जो महिला तुमको तेल साबुन लगा करके और तुमको पोस पाल के बड़ा किया, उसी के खिलाफ तुम चला गया प्रचार में, तो तुम बिहार का क्या होगा जी? तुम मामा मामी के खिलाफ चला गया।
Sadhu Yadav जी गोपालगंज उपचुनाव में अपना उम्मीदवार इंदिरा यादव को कैंडिडेट उतारे थे, मगर वहां पर कह सकते हैं कि अपने मकसद में कामयाब होते हुए नजर आए। आरजेडी को हराना चाहते थे, यह आरोप आप पर लगता है आरजेडी के बड़े-बड़े नेताओं की ओर से।
ये गलत बात है। कोई भी पार्टी अगर उम्मीदवार बनाती है या लड़ती है तो जीतने के लिए लड़ती है और लड़ाती है। तो हमारा उम्मीदवार श्रीमती इंदिरा यादव थी, तो हमने उतारा था, लड़ाया था और जिताने के लिए लड़ाया था।
जो लोग भी बात बोलते हैं वो गलत बात बोलते हैं, उनको ना समझ है, जानकारी नहीं है। गोपालगंज सीट जो है मेरा सिंचा हुआ सीट है, मेरा घर का सीट है, हमेशा वहीं से हम लड़ते आए हैं और जीतते आए हैं। हमने 2000 में जीता, 2004 में जीता, लेकिन आरजेडी जब से हम छोड़ा है तब से आरजेडी कभी वहाँ चुनाव जीतवे नहीं किया है। पांच बार से एक्सरसाइज कर रहा है और पांचों बार से आरजेडी चुनाव हारते आया है। मेरे सिवा वहाँ कोई जीतवे नहीं किया है। तो ये कहना गलत है। जो लोग बात बोलते हैं, हम तो इतना बोलते हैं कि जो लोग बोल रहे हैं पहले वो अंदर झांके अपना, वो अपना अंदर झांके कि किसको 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 उम्मीदवार बनाया और कब किसको कितना वोट आया, ये तो पहले ताव तौल ले, देख ले, और तब फिर बात बात करे, बहस करे हमसे।
नहीं तो आपके आपके जो अभी भांजे जी लीड कर रहे हैं, जैसे तेजस्वी यादव आरजेडी को लीड कर रहे हैं, लालू जी तो अब कह सकते हैं कि अभी उनका अस्वस्थता अभी मतलब कि तेजस्वी ही मेन है, तो उन वो क्यों नहीं उनसे आपका बेहतर हो पाता है कि कहीं आरजेडी से ही आप वहाँ से?
वो लोग हमको क्यों चाहेगा? वो लोग तो हमको कमज़ोर करने के लिए नहीं काम कर रहा है जी। हम ही को ना दबाने की बात हो रही है। जब हम ही आरजेडी पैदा किए, हम ही आरजेडी को सींचा, हम ही गोपालगंज को सींचा, तो हमारी जो मकसद है बीजेपी को हराना, तो हमको ये लोग हरा रहे हैं। हम तो बीजेपी को हराने के लिए थे और बीजेपी जब भी हारेगा Sadhu Yadav से ही हारेगा, बाकी किसी में दम नहीं है। लेकिन ये लोग हमको हरा रहा है, आरजेडी वाले ये लोग हमको हराने गए थे और बीजेपी को जिताने गए थे।
आरजेडी वाले।
तो बी टीम ये सब है, हम नहीं है।
तो कंफ्यूजन फैला हुआ है कि साधु जी और ओवैसी जी और उन्हें वो सब गए तो बीजेपी को फायदा हो गया, मगर आरजेडी आपको हराना चाहती थी।
आप आप तब हम ही को नेता क्यों नहीं मान लेते? जब हम हरा रहे हैं तो आप हम ही को नेता मान लीजिए, तब आप नेता कहाँ से हुए? आप ही बताइए।
आप भांजा जी पे पूरा कबड़ल रहते हैं एकदम, तेजस्वी यादव पे, राबड़ी देवी जी सब पर से।
भांजा भांजा हमारा गोदी में न खेला है जी, हमारे कन्हैया चढ़ के घूमा है ना। अब वो हमको गार्जियन मन में नहीं करेगा, वो हमसे ऊपर गार्जियन बनना चाहता है, ये संभव है? पहले मामा है, ओकरा बाद न भांजा है। पार्टी हम ही सींचे और हम ही को कमजोर किया जा रहा है, हम ही को दबाया जा रहा है, कैसे होगा आप ही बताइए।
तो क्या गोपालगंज अगर आरजेडी टिकट देगी तो आप मानेंगे?
हम टिकट मांग रहे हैं क्या? हमने कभी टिकट मांगा है क्या? आपने हमको 2000 में, 2004 के बाद से 2009 में आपने हमको ठेंगा दिखाया, हमारा सीट को रिजर्व करा दिया। तो हम पॉलिटिकल लोग हैं, हम शुरू से वर्कर के तौर पर काम किया है, दरी बिछाने का काम किया है, पुआल बिछाने का काम किया है, हम प्रदर्शन करने का काम किया है, हम धरना देने का काम किया है, हम आंदोलन चलाने का काम किया है। ये लोग कोई आंदोलन चलाया है क्या? ये लोग कोई धरना पुआल पर बैठा है काम किया है क्या? ये लोग को तो बदबू आता है जनता से, ये लोग क्या बात करेगा?
तेजस्वी यादव।
हाँ तो फिर दूसरा कौन चीज़? ये लोग के कहाँ कोई मतलब जनता से प्रेम और मोहब्बत है? ये तो ताला मार के सब घर में रहता है दस नंबर में, और दस नंबर भी मेरा ही कोठी था, हम ही दिया दस नंबर का कोठी जिसमें ये लोग रह रहा है।
कभी
हमने पैरवी करके दिवाया दस नंबर का कोठी। हमारा मित्र मंत्री था मुनज़्ज़िर हसन, हमने कह करके दिवाया। नीतीश कुमार तो दे दिए थे, उधर फेंक दिए थे, बंगला खाली करा दिए थे कि दस नंबर नहीं देंगे। फिर हमने मुनाजिर को बुलाए और कहे कि नहीं ये दस नंबर अलॉट कर दीजिए, तो दस नंबर कोठी अलॉट हुआ जिसमें ये लोग आज रह रहे हैं। तो मेरी एहसान को ये लोग भूल करके हम ही को दाबने में लगे हैं, लंबा लंबा छोड़ रहे हैं। पच्चीस सामने है, ये लोग गया और सारे मंत्रियों को बैठा करके, एमएलए को बैठा के, मेरा जो बयालीस हज़ार वोट प्राप्त था वही वोटवा ले करके ये लोग हीरोबाजी दिखा रहा है कि हम वोट ले लिया, वोट ले लिया। तो वोट खरीद के ले लिया, मंत्री को लगा के ले लिया, जिला प्रशासन को लगा के ले लिया, अब बहादुर बन रहे हो। तो पच्चीस में जब चुनाव आएगी जनरल, तो तुम्हारा वहाँ औकात कथा चल जाएगा कि तुम कहाँ हो, हम कहाँ हैं। हमारा ही वोटवा पर तुम शिकार कर रहे हो।
इसी बात पे ज़्यादा खबर बन रही है कि बयालीस हज़ार साधु जी का वोट था, अचानक से ये आठ नौ के बीच में समाप्त।
तो आप जीते नहीं ना जी, जब आप नहीं जीते तो हम न नेता हैं, हमको मानो कि हम नेता हैं तो हमको वोट कटवा बना दिया। चलो मान लिया वोट कटवा है, जीता नहीं ना तुम, तुम जीत के दिखाओ। तो हमारा वोट काट करके तुम बीजेपी को जिता रहे हो, अब भाषण दे रहे हो हम पर। तुम्हारी सोच मर गई है, तुम्हारी सोच नहीं है। तुम किसके गोद में खेल रहे हो? जो तुम्हारे पिता को जेल भेजने वाले लोग, सजाए कराने वाले लोग के गोदी में तुम खेल रहे हो। बिहार के जनता देख रही है कि कौन जेल भेजा, कौन जेल में सड़ाया, कौन सजाए कराया।
कौन कौन लोग थे?
तो नाम हमने सब ओपन कर दिया है कि कौन लोग हैं। और यही लोग के गोद में बैठ के चाय पी रहा है, खेल रहा है, तो लाज शर्म भी तो कोई चीज होती है। ये थूक चटवा बन के रह गया है ये लड़का, और बिहार के जादों को भी थूक चटवा बना दिया है। पूरे जादों और मुस्लिम थूक चाट रहे हैं इस सब के फेरा में। तो अभी सतर्क होने की जरूरत है।
मतलब यादव ठगे जा रहे हैं लालू परिवार से।
एकदम एकदम ठगे जा रहे हैं। जादों को वोट लिया जा रहा है, मुसलमान को वोट लिया जा रहा है और दूसरे को एमपी एमएलए बनाया जा रहा है।
तो यादव यादव समाज इस बात को समझ रही है, आपको क्या लगता है क्या?
हाँ तो समझेगी आप, अब समझेगी कितना दिन ठगाएगी यादव और मुसलमान को, कितना दिन लोग ठगेंगे, सबको समझदारी हो रहा है।
अच्छा, आपने कहा आरजेडी को हमने सींचा, और उधर लालू प्रसाद यादव का योगदान को मतलब बोला जाता है कि आरजेडी को उन्होंने खड़ा किया, उसमें आप
यही ना आप सुनते आ रहे हैं। आपको आ, आपको उम्र कितना है?
हमारी उम्र कहाँ अट्ठाईस उनतीस।
तो अब आप क्या जानते हैं? जब नहीं जानते हैं तो बस टोका टोकी मत करिए। लालू यादव के बाद Sadhu Yadav, दूसरा कोई नहीं। और लालू यादव और Sadhu Yadav ही मिल करके पार्टी बनाए। शरद यादव कब्जा कर लिया पार्टी, और हमने पार्टी बनाया, हमने जहाज में भर के लेके गया पटना से और जाके वहाँ दिल्ली में पार्टी को खड़ा किया, बनाया आरजेडी को। और जो लोग बहस कर रहे हैं तो लालू यादव से पूछिए, वो बताएंगे हमको, वो हमारा जवाब देंगे। ये बाकी कौन होता है,
पर तेज प्रताप, इन लोगों का कहना है कि आपके आपके पार्टी की मतलब लालू प्रसाद के बेटे ने ये बात वो बोले हैं तो
कौन बदनाम की पार्टी है? यही सब चढ़ा बढ़ा लोग काम खराब कर रहे हो यार, और अंधकार में ढेल रहे हो बिना मतलब के बात।
साधु जी
जो बात है सच्चाई जान लेना चाहिए। बयालीस हजार वोट हमारा था वहाँ, हम हम सींचा है गोपालगंज को।
तो चौंतीस हजार वोट काट लिया गया,
अब चौंतीस हजार काटा गया है कि सड़सठ हजार काटा गया है, उसके बाद आगे देखना ना चाहिए, गुणा भाग करके गणित बैठाना चाहिए कि क्या
मतलब यादवों ने तेजस्वी को ही नेता माना वहाँ गोपालगंज में,
माना तो मान ले, पच्चीस में पता चल जाएगा। ये फोर्सवा रहेगा क्या? ये एम पी एम एल ए जितना मंत्री बैठल थे रहेंगे क्या पच्चीस के चुनाव में? जाएंगे क्या घरे घरे बैठने के लिए?
बदल जाएंगे सब।
आजा मूर्खे बाड़ा तू। उपचुनाव में जब M P M L A minister को बैठा दिया पूरे सरकार को बिहार से ले जाके, तो ये रहेंगे क्या वहाँ एक चुनाव के लिए कि जनरल चुनाव होगा?
आरजेडी ने सेंधमारी की आपकी वोट में, तभी इतना कम आया।
हाँ, ये बात सही है कि हमारे बयालीस हज़ार वोट में आरजेडी वाला जाके मंत्री एमएलए एमपी हर पंचायत में एक मंत्री बैठा, हर बूथ पर एक एमएलए, दो एमएलए, तीन एमएलए को बैठा दिया और वे लोगों ने वोट को खरीद लिया और हमारे ही अड्डा पर छापेमारी किया। जितना मेरा अड्डा था विधानसभा में, सभी अड्डाओं पर मंत्री को लगाया गया, एमएलए को लगाया गया, एमपी को लगाया गया। अब पूरा वोटिंग के दिन तक वोट ये लोग खरीदते रहा।
मतलब धन बल का इस्तेमाल पूरा।
हाँ, धन बल का इस्तेमाल किया। और हम जब फ़ोन से बात कर रहे हैं, हम जा नहीं पा रहे हैं उनके घर, जहां मंत्री एमएलए मिनिस्टर फोर्स लगा के बैठा के घेरे के छक्के हुए हैं, तो वहाँ हमने फ़ोन से बात लोग हमसे किया कि सर देखिए ना, हम लोग के घर पर मंत्री एमएलए बैठा हुआ है सब है। हम लोगों को भी खिलाने पिलाने में परेशानी हो रहा है। तो ये ये सरकार के लोगों ने यहाँ पूरा हम लोगों को कब्जा किया है। तो जो धमकी से डर गया जिला प्रशासन के, तो वो डर गया तो वो धमका दिया, और जो नहीं डरा उसको पैसा से खरीद लिया। तो ये काम तो किया है आरजेडी के लोग। अब हमरे वोटवा खरीद करके हम ही से हीरोबाजी कर रहा है। तो कहने का मतलब कि हमको दबाने की शुरू से ये लोग प्लानिंग करके हमको दाबते अभी तक ले चला आया है। लेकिन जनता समझ रही है इस बात को, ये उपचुनाव था और उपचुनाव में जितना तंत्र ही झोंका, पूंजी पैसा झोंका, प्रशासन झोंका, मंत्री को लगाया, एमएलए को लगाया, और तब कितना वोट प्राप्त किया? सड़सठ हजार। इसके पहले चुनाव हुआ तो दोनों आसिफ गफूर और Sadhu Yadav को वोट जोड़ने के बाद अठहत्तर हजार, तो अठहत्तर हजार भी वोट ही प्राप्त नहीं किया, ये वोट प्राप्त किया सड़सठ हजार मात्र, और दोनों का वोट जोड़ने के बाद अठहत्तर पूज रहा है। तो ये बीजेपी का एक भी वोट छटकाया, एक भी वोट।
मतलब राजद भी बीजेपी को जितवा रही थी।
हाँ, राजद Sadhu Yadav इंदिरा यादव को हराने के लिए काम किया।
यहाँ न्यूज न्यूज में चल रहा है कि Sadhu Yadav हरवा रहे थे ये आरजेडी को।
ना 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 ना, ये गलत है, बिल्कुल गलत है। बीजेपी को तो मैं हरा रहा था और ये जाकर के इंदिरा यादव को हराने लगा आरजेडी। तो बीजेपी का बी टीम कौन हुआ? आरजेडी हुआ कि Sadhu Yadav हुआ? आप तय करो।
अभी के हिसाब से तो उससे तो आरजेडी।
तो पांच बार से तो हो गया आरजेडी को हारते हुए वहां, तो कौन चीज के शक्ति प्रदर्शन की बात बोलता है? सब तो आजमाइश कर लिया, धन बल का, पावर का, सबका तो इस्तेमाल कर लिया, डिप्टी सीएम का भी इस्तेमाल कर लिया, अब क्या इस्तेमाल करेगा? अब एक बाद तो जनरल चुनाव होगा ना, तो जनरल चुनाव में कौन जाएगा उसके यहाँ, आप ही बता दीजिए। तो हमारा वोट तो फिर फ्री हो गया।
अच्छा, धन बल में कितना पैसा का इस्तेमाल होता होगा साधु जी?
ये बोरा के बोरा नोट खोल दिया वहां, बोरा के बोरा नोट खोल दिया ये लोग जाके। तो हम भारत सरकार से भी लड़ रहे हैं बीजेपी के, और बिहार सरकार से भी लड़ रहे हैं, अकेला आदमी, ये गठबंधन वाले लोग हैं, दोनों पार्टी मजबूत, धन बल दोनों है। तो ये लोग लड़ाई हमसे लड़ रहे थे, हम किसी से नहीं लड़ रहे थे, हम तो बीजेपी को हरा रहे थे, लेकिन आ, बीजेपी जीत गई, तो बीजेपी जीत गई तो ये हमको हराया आरजेडी वाला, बीजेपी को हराने के थोड़ी गया था, ये तो हमको हराने गया था।
अब बीजेपी ही जीत गई।
अब समझ लीजिए कि कितना हमको ताकत है।
अच्छा, अगर यही मामा भांजा मिल गए रहते तो बीजेपी हार गया रहता।
तो ये हम क्या बोलेंगे? यही तो ज्ञान की बात बोल रहे हैं कि जो महिला तुमको तेल साबुन लगा करके और तुमको पोस पाल के बड़ा किया, उसी के खिलाफ तुम चला गया प्रचार में, तो तुम बिहार का क्या होगा जी? तुम मामा मामी के खिलाफ चला गया तो बाकी क्या बचा? कौन रिश्ता का डोर बचा?
और तुम बिहार की दिशा की बात बोलते हो तो जो मेरा नहीं हुआ वो बिहार का क्या खाक होगा? बिहार के लोग समझे अपना।
नीतीश जी बोल रहे हैं अगला नेतृत्व तेजस्वी करेंगे।
तो नीतीश कुमार अभी छोड़ क्यों नहीं देते? अभी छोड़ दे, इंतजार किस बात की है? बना दे छोड़ के। ये गलत फहमी है ना। नीतीश कुमार कभी कुर्सी छोड़ने वाले हैं? अजीब बात है भाई, नीतीश कुमार कभी कुर्सी छोड़ने वाले नहीं हैं। वो पच्चीस में भी खोजेंगे कि हम ही रहे हैं। ये कहाँ सपना देख रहा है तेजस्वी?
ते, तेजस्वी जी है कि 2023-24 में दिल्ली होने जाएंगे या नहीं?
मैंने दिल्ली मिल रहा है कहाँ?
अरे खबर खबर पूरा चलल है साधु जी।
मैंने दिल्ली मिल रहा है क्या? दिल्ली मैंने इंतजार कर रहा है क्या ये लोग का? कहाँ भटक रहे हैं?
लालू जी बोले
मैंने लालू जी के बस में रहता तो वो अपने प्रधानमंत्री नहीं बन गए होते। कहाँ इसे फेरा में पड़े हुए हैं बिना मैंने फालतू बिना मतलब के बात में।
चलते रहता है पूरा खबर।
ये लोग में कोई दम है जी? कोई दम है? जो आदमी मुलायम सिंह को नहीं प्रधानमंत्री बनने दिया, आज मुलायम सिंह जी दुनिया से चले गए, आप वो फिर नीतीश कुमार को बना देंगे? कहाँ भटक रहे हैं भाई? ये सब फेरा में मत पड़िए आप लोग, पूरा देश बर्बाद हो जाएगा और बिहार बर्बाद हो जाएगा।
अच्छा, कुढ़नी विधानसभा में क्या करने वाले हैं वहाँ?
कुढ़नी विधानसभा ये लोग हार जाएगा,
बीजेपी
गठबंधन हार जाएगा और वहां हमारा ही उम्मीदवार फिर जीतेगा कुढ़नी में।
फिर वो ब्लेम लगेगा कि साधु जी वोट काट लिए आरजेडी
हमारा पार्टी है, हम तो लड़ाई करेंगे।
बसपा।
हाँ, बसपा हमारा पार्टी है, जो भी पार्टी लड़ती है अपने जीतने के लिए लड़ती है। कोई भी पार्टी लड़ेगी जीतने के लिए लड़ेगी। तब वो हम उन लोग को कहेंगे कि आप लोग वोट कटवा है, आप लोग मत लड़िए। ये सब बात नहीं होना चाहिए, ये लोकतंत्र है।
अच्छा, बसपा में आप काहे सेट होते हैं, काहे अच्छा लगता है बसपा?
क्यों? सर्व माने बहुजन, माने सभी जनों को मिला के बहुजन है, माने इसमें सब जन है। आपके तरह ए टू जेड या बी टू जेड नहीं है। भाषण दिएगा ए टू जेड का, काम करिएगा उल्टा। किससे मिलते हैं आप? आपका दरवाज़ा खुला रहता है क्या? आपका दरवाज़ा लॉक रहता है। बारह बजे दो बजे रात को किसी को जरूरत पड़ेगा, बात होगी क्या आपसे? काहे कि जब बिहार की जनता को ठग रहे हैं, ठग बुद्धि लगाए हुए हैं। मुलाकात होती है क्या आपसे किसी को? आप किसी से बात करते हैं क्या? आपको तो बू आती है, बदबू आता है। अब बात कर लीजिएगा जादू मुसलमान, आप पिछड़ा बैकवर्ड से, तो आपको बू आएगा। अब भाषण दे रहे हैं, गैल जमाना लद गया, अब ये अब नहीं आएंगे। बीच में आ गए थे ना, अब समा, कहानी आपकी समाप्त हो चुकी है, अब नहीं आने वाले हैं।
चलिए। हो गया।